आज के इस सेशन में हम फिजिकल प्रॉपर्टी of mineral के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। जनरली जो मिनरल है दोस्तों क्या है, मिनरल इसी रूल को फॉलो करते हैं, naturally occurring substance, inorganic solid substance having some regular geometric atomic arrangement with a fix chemical composition. दोस्तों ये चार रूल मिनरल डेफिनेटली फॉलो करते हैं दोस्तों। जो मिनरल के फिजिकली हम आइडेंटिफाई जब करने जाते हैं दोस्तों, हमें कुछ प्रॉपर्टी को देखना पड़ेगा, क्या क्या वो प्रॉपर्टी है। चलिए दोस्तों, कुछ लाइट डिपेंडेंट प्रॉपर्टी हो सकते हैं, जैसे कि कलर हो गया, लस्चर हो गया, स्ट्रेट हो गया, स्ट्रेक हो गया, फ्लोरोसेंस, फॉस्फोरोसेंस। ये दोस्तों एक मिनरल को अगर लाइट के इन्फ्लुएंस में आप देखने चाहोगे तो डेफिनेटली ये कलर, लस्चर, स्ट्रेक, ये सभी चीज को आप देख पाओगे। कुछ अदर प्रॉपर्टी होते हैं जो मतलब कि लाइट, बिना लाइट के इन्फ्लुएंस में भी आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। वो क्या क्या होते हैं, मतलब कि फॉर्म होते हैं दोस्तों, फ्रैक्चर होते हैं, fracture, okay, cleavage, cleavage, tenacity, tenacity है दोस्तों, और हार्डनेस, हार्डनेस, उसके बाद दोस्तों पॉलीमॉर्फिज्म, सीडोमॉर्फिज्म, पॉलीमॉर्फिज्म, सीडोमॉर्फिज्म दोस्तों ये सब प्रॉपर्टी होते हैं। कुछ प्रॉपर्टी होते हैं, property dependent upon the sense, like आप कुछ मिनरल को उसके टेस्ट से पता कर सकते हो, जैसे कि सॉल्ट हो गया दोस्तों, NaCl हो गया। कुछ मिनरल को दोस्तों उसके ऑर्डर से, जैसे कि सल्फर, कुछ मिनरल होते हैं सल्फरियस स्मेल होते हैं, कुछ काल, काओलिनाइट मिनरल होते हैं दोस्तों आर्जिलेसियस स्मेल होते हैं। कुछ मिनरल को आप फील से भी समझ पाओगे दोस्तों। ओके, ये भी एक मेथडोलॉजी है। और कुछ मिनरल को दोस्तों उनका कुछ characteristic like magnetism property, magnetism अगर diamagnetic, ferromagnetic, okay, magnetism, electricity अगर इलेक्ट्रिक चार्ज फ्लो कर रहा है, जैसे कि pyro electricity mineral, piezo electricity mineral, electricity अगर मूवमेंट हो रहा है वहां से भी आप उसके बारे में डिटेल्स जान सकते हो। कुछ मिनरल में दोस्तों रेडियोजेनिक, रेडियोमेट्रिक मटेरियल एक्टिव, मतलब कि रेडियो एक्टिविटी के वजह से, रेडियो एक्टिविटी के वजह से आप जान पाओगे दोस्तों। ये जनरली दोस्तों बेसिक प्रॉपर्टी है। ये सभी जो प्रॉपर्टी है बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। जनरली ये सब आपको इजीली देखने को मिल जाएंगे। ओके, और ये भी आप कर सकते हो दोस्तों। तो चलिए दोस्तों जो प्रॉपर्टी है उसके बाद और एक प्रॉपर्टी दोस्तों स्पेसिफिक ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी। इन सभी के बारे में आज के क्लास में हम वन बाय वन डिस्कशन करेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। जो जो मिनरल प्रॉपर्टी आपको बताया दोस्तों क्या था, colour, streak, lustre, hardness, cleavage, fracture, tenacity, crystal form, okay, diaphaneity मतलब लाइट ट्रांसपेरेंसी प्रॉपर्टी है, ओके, फॉर्म, इन सभी के बारे में हम आज के क्लास में दोस्तों डिस्कशन करेंगे। जो पहला प्रॉपर्टी होता है दोस्तों क्या है, हमारा कलर होता है दोस्तों। पहला प्रॉपर्टी क्या होता है दोस्तों, कलर। सभी मिनरल में कुछ ना कुछ कलर आपको देखने को मिलेगा। ये जो कलर होते हैं दोस्तों ये एक ऑब्जर्वेशन और रिफ्लेक्शन प्रॉपर्टी होता है। कितना अमाउंट का लाइट ये ऑब्जर्व कर रहा है और कितना अमाउंट ऑफ मतलब एनर्जी ये ऑब्जर्व कर रहा है, और दोस्तों ये कितना अमाउंट ऑफ एनर्जी रिफ्लेक्ट कर रहा है। जो कलर होता है मिनरल का क्या होता है कि it dependent upon the absorption and reflection of ray of vibration. Okay, तो दोस्तों कुछ मिनरल के केमिकल कंपोजिशन के वजह से भी कलर प्रोड्यूस होता है। जो कुछ केमिकल, केमिकल कंपोजिशन के वजह से भी आपको कलर देखने को मिलेगा। कैसा दोस्तों, कुछ एक आयरन आप ले लीजिए, यहाँ पे एफ ई थ्री प्लस है तो ये दोस्तों आपको रेड ब्राउन कलर दिखेगा। एफ ई टू प्लस है दोस्तों आपको ग्रीन कलर देखने को मिलेगा दोस्तों। ये कंपोजिशन के वजह से आपको कलर देखने को मिलेगा। ओके, और कभी-कभी क्या होता है कि दोस्तों इंप्योरिटी होते हैं एक मिनरल पे दोस्तों, इंप्योरिटी के कारण, इंप्योरिटीज के कारण दोस्तों आपको कलर देखने को मिलेगा दोस्तों। ओके, लाइक आप एक मिनरल पे देख सकते हैं कहीं कभी कभी क्या होता है टिटानियम बियरिंग मिनरल, तो दोस्तों ये क्या करेगा दोस्तों, रेड कलर आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। कभी कभी क्या होता है दोस्तों, टिटानियम बियरिंग मिनरल जो होते हैं दोस्तों आपको रेड कलर वहां पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको कुछ मिनरल का एग्जाम्पल दूंगा, और यहाँ पे दोस्तों मतलब कि ये जो कॉजेस है कलर का, कलर का कॉजेस क्या है दोस्तों, ऑब्जर्वेशन, रिफ्लेक्शन, उसका केमिकल कंपोजिशन की वजह से कलर चेंजेस होता है। कुछ इंप्योरिटी अगर मिनरल पे आ गया, कुछ इंप्योरिटी अगर मिनरल पे आ गया तो दोस्तों वहां पे कलर आपको देखने को मिल जाएंगे। ओके, अब दोस्तों मैं यहाँ पे आपको कुछ एग्जाम्पल देना चाहूंगा कलर के बारे में, क्या क्या कलर आप वाला मिनरल आपको देखने को मिलेगा। जनरली बहुत सारे MG rich mineral okay colourless होते हैं। जनरली आपको कुछ व्हाइट वैरायटी के व्हाइट कलर मिनरल जैसे कि दोस्तों कैल्साइट, और क्या है दोस्तों कैल्साइट, देन आपको टाल्क, ये दोस्तों व्हाइट वैरायटी मिनरल है। ब्लू मिनरल दोस्तों, ब्लू मिनरल क्या है आपको मतलब कि corundum, topaz, kyanite, kyanite, corundum, topaz दोस्तों आपको मिल जाएगा दोस्तों, टोपाज, फ्लोराइट, और दोस्तों रेड कलर मिनरल कौन कौन हो जाएंगे दोस्तों? जास्पर, जास्पर एक क्वार्ट्ज का ही वेराइटी है दोस्तों। ऑर्थोक्लेज फ्लेसी रेड होता है, ऑर्थोक्लेज ये दोस्तों फ्लेसी रेड होता है। देन ग्रीन वेराइटी मिनरल दोस्तों, सभी कलर का आपको दुनिया में मिनरल मिलते हैं। इसका कारण यही है दोस्तों कॉम्पोजिशन, इसका कारण यही है दोस्तों absorption and reflection of light. Okay, तो दोस्तों olivine, olivine generally green colour दिखता है दोस्तों। Microcline, microcline mineral generally green. Ruby दोस्तों आपका पिंक कलर दिखता है, पिंक कलर मिनरल आपको यहाँ पे नाम दे रहा हूँ, रूबी उसका नाम है। ओके, तो यही है दोस्तों different different mineral having different different colour. यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो कलर वाला प्रॉपर्टी है, यहाँ पे हम उसको प्राइमरी ऑब्जर्वेशन टेक्निक के द्वारा हम इसको स्टडी कर पाते हैं दोस्तों। प्राइमरी ऑब्जर्वेशन टेक्निक का मतलब एक मिनरल होता है, उसको हाथ में ले लिया, हाथ से ही हम सब कुछ जान सकते हैं दोस्तों, मतलब कि मिनरल को देख के ही हमें पता लग जाता है, तो उसको हम प्राइमरी टेक्निक ऑफ ऑब्जर्वेशन मानते हैं दोस्तों। Observation due to primary technique. Okay, क्या क्या है दोस्तों? कलर आ जाएगा, lustre, streak, crystal shape, tenacity, hardness, cleavage, fracture, okay, specific gravity. ये दोस्तों आपको इजीली पता लग जाएगा। कुछ कुछ मिनरल का दोस्तों सेकेंडरी टेक्निक मेथड जो कि टेस्ट बोला था दोस्तों, feel, smell, double refraction, double refraction optical property है, लेकिन फिर भी हम कैल्साइट जैसे एक मिनरल के ऊपर हम डबल रिफ्रैक्शन स्टडी कर लेते हैं इजीली। ओके, अगर ट्रांसपेरेंट कैल्साइट मिला तो हमें कुछ मिनरल पे दोस्तों हम डाइल्यूट एच सी एल भी डालते हैं वो कैल्साइट में ही जनरली। ओके, तो वहाँ पे रिएक्शन देख के मिनरल को आइडेंटिफाई करते हैं। तो ये दोस्तों, तो बस कलर के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूं दोस्तों। कलर में क्या होता है कि इंप्योरिटीज के वजह से कलर चेंज होता है, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन और केमिकल कंपोजिशन के वजह से आपको different different type of colour दोस्तों देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, कुछ क्वार्ट्ज के वेराइटी देख सकते हैं, कुछ दोस्तों टोपाज के देख सकते हैं, कुछ दोस्तों आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट वेराइटी, ये देखिए दोस्तों मिनरल में डिफरेंट डिफरेंट कलर आप देख सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट कलर क्यों दोस्तों? क्योंकि यहाँ पे chemical composition, chemical composition plus reflection absorption, reflection and absorption आपको जनरली देखने को मिलेगा दोस्तों, उसी के कारण यहाँ पे कलर देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों और एक प्रॉपर्टी है, वो भी दोस्तों मतलब कि एक स्ट्रेक एक प्रॉपर्टी है। क्या है दोस्तों स्ट्रेक? कि अगर मिनरल को, एक मिनरल को दोस्तों आप एक स्ट्रेक प्लेट पे रब करोगे तो दोस्तों उसका पाउडर जो कलर होगा दोस्तों उसको हम स्ट्रेक कलर बोलते हैं। ओके, एक मिनरल को क्या करोगे दोस्तों, ये एक स्ट्रेक प्लेट है दोस्तों, ये हमारा क्या है, ये स्ट्रेक प्लेट है, इसके साथ ये हेमाटाइट को आप घिसोगे तो दोस्तों ऐसा कलर आपको देखने को मिलेगा। ये जो कलर है दोस्तों इसको हम स्ट्रेक कलर बोलते हैं। For opaque mineral, opaque mineral इसका मतलब क्या है दोस्तों, opaque where light can not, means की light can not transfer. Okay, If you rub this sample across the streak plate, it will leave a color powder. This streak is distinctive for mineral and used for min identi-, identifying the mineral. दोस्तों मतलब कि एक स्ट्रेक प्लेट में दोस्तों एक अगर कोई भी रॉक को अगर घिसोगे तो दोस्तों ऐसा अगर आपको मतलब कि पुलिवेराइज पाउडर का जो कलर आएगा दोस्तों, इसको हम स्ट्रेक बोलते हैं, मतलब कि powder colour of the mineral. तो दोस्तों different different mineral having different different streak, जैसे कि आप हेमाटाइट को यहाँ पे घिस रहे हो दोस्तों, ये चेरी रेड स्ट्रेक आएगा दोस्तों। ओके, डिफरेंट डिफरेंट मिनरल की क्या क्या स्ट्रेक में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, जैसे कि हेमाटाइट दोस्तों, हेमाटाइट का जो स्ट्रेक है दोस्तों वो चेरी रेड है, और चाल्कोपायराइट का दोस्तों ब्लैक है, चाल्कोपायराइट का जो स्ट्रेक है दोस्तों वो जनरली ब्लैक है। ग्राफाइट का भी आपको दोस्तों लेड ग्रे मिलेगा। ग्राफाइट का जो कलर है दोस्तों वो कि-, कैसा मिलेगा दोस्तों, lead grey, lead grey type of colour देखने को मिलेगा। गालेना का कैसा रहेगा दोस्तों, गालेना ये दोस्तों एग्जाम्पल है, ओके, ये इनका स्ट्रेक कलर है। गालेना का दोस्तों आपको ब्राउनिश ब्लैक दिखेगा दोस्तों, ब्राउनिश ब्लैक कलर देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों और क्या है, सीडेराइट, सीडेराइट का कलर क्या है दोस्तों, व्हाइट देखने को मिलेगा। तो यही है दोस्तों कुछ स्ट्रेक के एग्जाम्पल मैं यहाँ पे भी देना चाहूंगा। ये देखिए दोस्तों हेमाटाइट, ओके, ये देखिए दोस्तों मतलब कि हेमाटाइट का क्या होता है दोस्तों, चेरी रेड स्ट्रेक, ओके। तो different different mineral having different different streak. तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डिफरेंट डिफरेंट कैसे मिनरल है। ये एक मिनरल का इसका स्ट्रेक देख सकते हैं, ओके, इसका देखिए चेरी रेड, ओके, ये देखिए डार्क, मतलब कि आप अगर, अ, ग्राफाइट को घिसेंगे तो ऐसा ही कलर आपको देखने को मिलेगा। तो स्ट्रेक के वजह से भी हम मिनरल को इजीली दोस्तों आइडेंटिफाई कर लेते हैं। तो उसके बाद हमारा आता है टॉपिक दोस्तों हार्डनेस। दोस्तों हार्डनेस क्या है दोस्तों, ये एक स्क्रैचिंग रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी है दोस्तों मिनरल का। स्क्रैचिंग रेजिस्टेंस मतलब कि एक मिनरल के ऊपर अगर दूसरा मिनरल को आप अगर रब करोगे तो दोस्तों स्क्रैच हो, हो जाना चाहिए। जैसे कि ये दोस्तों हायर हार्डनेस वाला मिनरल है, एक क्या है दोस्तों जिप्सम, और टाल्क दोस्तों क्या है कि लोअर हार्डनेस वाला मिनरल है। जब एक higher hardness mineral like gypsum को जब दोस्तों आप मतलब कि रब करोगे टल्क के ऊपर तो दोस्तों यहाँ पे एक मतलब कि अब्राशन दिखेगा दोस्तों। तो इसी को हम, अ, मतलब कि स्क्रैचिंग रेजिस्टेंस बोलते हैं। Higher hardness mineral easily abrasion कर सकता है लोअर हार्डनेस मिनरल के साथ, लेकिन लोअर हार्डनेस जो मिनरल आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों वो इजीली अब्राशन नहीं कर सकता हायर हार्डनेस मिनरल के साथ। तो hardness is Is the one of the most important useful diagnostic property दोस्तों। ओके, तो resistance of a mineral generally abraded by the lower resistance mineral. Okay, जो रेजिस्टेंस होता है, जो एक हायर हार्डनेस मिनरल का जितना रेजिस्टेंस होता है, जनरली लोअर हार्डनेस मिनरल का दोस्तों उतना रेजिस्टेंस नहीं होता है। तो यही है दोस्तों हार्डनेस कि आप रेजिस्टेंस को देख के, मतलब कोई मिनरल होते हैं वो फिंगर नेल के द्वारा आप कट कर सकते हो, कुछ मिनरल होते हैं उसको दोस्तों नाइफ के द्वारा कट कर सकते हो, कुछ मिनरल होते हैं बहुत ही हार्ड, तो ये हार्डनेस टेबल को दोस्तों आपको यहाँ पे याद रखना पड़ेगा। हार्डनेस टेबल क्या है दोस्तों? Talc, gypsum, calcite, fluorite, apatite, orthoclase, quartz, topaz, corundum and diamond. दोस्तों ये मोस्ट इंपोर्टेंट मिनरल है। इनका दोस्तों आपको फिजिकल प्रॉपर्टी, ऑप्टिकल प्रॉपर्टी याद रखना होगा। ये दोस्तों एक आर्बिटरी स्केल पे हम इसको मेजर करते हैं। ये कोई मतलब कि ये नहीं कि टल्क से दस गुना ज्यादा डायमंड हार्ड, हार्डेस्ट मिनरल है दोस्तों, ऐसा नहीं है, ये आर्बिटरी स्केल है। ओके, तो टाल्क का हार्डनेस वन होता है, जिप्सम का दोस्तों टू होता है, एंड कैल्साइट का दोस्तों थ्री होता है, फ्लोराइड का आपका four, apatite five, orthoclase six, quartz seven, topaz आठ, कोरंडम नौ एंड डायमंड दोस्तों दस। तो इनका दोस्तों फिजिकल प्रॉपर्टी को भी आपको थोड़ा बहुत याद रखना पड़-, पड़ेगा दोस्तों। ओके, तो इसके बाद दोस्तों हम एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी पे डिस्कशन करेंगे, उसका नाम है क्या दोस्तों? लस्चर। दोस्तों लस्चर क्या है कि एक शाइनिंग प्रॉपर्टी है दोस्तों। एक मिनरल पे जो लस्चर है दोस्तों, क्या है दोस्तों, ये एक हमारा शाइनिंग प्रॉपर्टी है। तो एक मिनरल के ऊपर जब दोस्तों सनलाइट मतलब गिरेगा दोस्तों, वहां पे जो कलर का थोड़ा बहुत शाइनिंग करेगा दोस्तों, उसी को हम क्या बोलते हैं? लस्चर। दोस्तों रिफ्लेक्टेड लाइट के इन्फ्लुएंस में यहाँ पे जो थोड़ा बहुत लाइट चेंजेस होगा तो उसको हम बोलते हैं लस्चर। ओके, तो यहाँ पे मैं डिस्क्रिप्शन बताना चाहूंगा। Lustre, it describe how light reflect off this surface. Okay, lustre generally दो कैटेगरी के होते हैं, एक होता है हमारा मेटालिक लस्चर, दूसरा होता है हमारा नॉन मेटालिक लस्चर। ये जो मेटालिक लस्चर होते हैं, जैसे कि मेटल में जैसे मतलब कि ग्लेजिंग करते हैं दोस्तों, उसको हम मेटालिक लस्चर बोलते हैं। Shine like a hard metal, hard metal में जैसे कि लोहे में शाइनिंग होता है दोस्तों, उसको हम मेटालिक लस्चर बोलते हैं। और कुछ non metallic lustre also shining करते हैं दोस्तों, बिकॉज दे आर ट्रांसपेरेंट और सेमी ट्रांसपेरेंट, इनके कारण और मतलब कि शाइनिंग करते हैं। तो शाइनिंग प्रॉपर्टी क्या होता है दोस्तों, हमारा लस्चर होता है दोस्तों।
तो कुछ नॉन मेटालिक लस्टर का मैं एग्जांपल यहाँ पे लेना चाहूंगा। क्या है दोस्तों? Adamantine lustre, vitreous lustre, glassy lustre, silky pearly, okay, greasy, dull lustre और आर्थी लस्टर दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आपको कुछ एग्जाम्पल देना चाहूंगा लस्टर के बारे में। दोस्तों कुछ मेटालिक लस्टर का एग्जाम्पल मैं लिखना चाहूंगा दोस्तों। मेटालिक लस्टर, जो मेटालिक लस्टर आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा दोस्तों? गोल्ड में देखने को मिलेगा, आयरन में देखने को मिलेगा, पायराइट में दोस्तों देखने को मिलेगा। ये है हमारा मेटालिक लस्टर, मतलब मेटालिक टाइप का मतलब कि ग्लेजिंग करेंगे एक मिनरल। उसके बाद कुछ नॉन मेटालिक लस्टर क्या-क्या है दोस्तों? Non metallic lustre, non metallic lustre क्या-क्या आपको देखने को मिलेगा दोस्तों? पहला में आएगा दोस्तों विट्रियस लस्टर, पहले में आपको vitreous lustre non metallic lustre है दोस्तों। उसके बाद क्या है नॉन मेटालिक लस्टर दोस्तों? आपका पेयरली लस्टर, पेयरली लस्टर। ये जो विट्रियस लस्टर होता है कैसे दिखता है दोस्तों? ये ब्रोकन ग्लास टाइप का, ओके। तो अगर टूटे हुए कांच में जैसा लस्टर दिखेगा दोस्तों उसके जैसा ही विट्रियस लस्टर है। जनरली क्वार्ट्ज पे आपको देखने को मिलेगा, जनरली आपको क्वार्ट्ज में देखने को मिलेगा, फेल्डस्पार में देखने को मिलेगा। जितने भी सिलिकेट मिनरल होते हैं vitreous lustre generally 80% silicate mineral में ये देखने को मिलता है। पैरली जो लस्टर होते हैं दोस्तों generally lustre of pearls, okay. तो दोस्तों माइका में दोस्तों पर्ली लस्टर दिखाता है, माइका में आपको पर्ली लस्टर देखने को मिल जाएगा। और कुछ लस्टर होते हैं दोस्तों silky lustre, silky lustre fibrous mineral में आपको जनरली सिल्की लस्टर देखने को मिले, मिलेगा दोस्तों, जैसे कि एस्बेस्टस, एस्बेस्टस मिनरल। कुछ होते हैं दोस्तों रेजिनियस लस्टर, रेजिनियस लस्टर कहाँ कौन सा मिनरल पे दोस्तों? स्पालेराइट, याद रखिएगा स्पालेराइट राइट पे आपको ये लस्टर देखने को मिलेगा। उसके बाद ग्रेसी लस्टर, ग्रीसी जैसे कि lustre of grease, greasy lustre दोस्तों टाल्क में देखने को मिलेगा ये लस्टर, टाल्क नेफेलिन में भी देखने को मिलेगा दोस्तों। और कुछ लस्टर होते हैं डल लस्टर, डल लस्टर कहाँ पे जो दोस्तों कुछ काओलिनाइट मिनरल पे, जैसे कि आर्थी मिनरल होते हैं, काओलिनाइट, काओलिनाइट मिनरल पे दोस्तों आपको डल लस्टर देखने को मिलेगा जनरली, ये डल लस्टर, ग्रीसी लस्टर यही है। उसके बाद दोस्तों कुछ लस्टर होते हैं कि सिलेरी लस्टर, जैसे कि हाइपरस्टीन में देखने को मिलता है दोस्तों। ये एग्जाम्पल थोड़ा याद रखिएगा। लस्टर एक शाइनिंग प्रॉपर्टी होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट लाइट के इन्फ्लुएंस में मिनरल का डिफरेंट डिफरेंट शाइनिंग होता है दोस्तों, उसको हम लस्टर बोलते हैं। तो ये एक नियरली मेटालिक लस्टर है, सब मेटालिक लस्टर इसको भी कभी-कभी बोला जाता है। सिलेरी मतलब कि सब मेटालिक टाइप ऑफ लस्टर।
कहां पे देखने को मिलता है दोस्तों? ये हाइपरस्टीन में देखने को मिलता है। ये कहां पे देखने को मिलता है दोस्तों? हाइपरस्टीन में। और एक एग्जांपल देना चाहूंगा दोस्तों, एडामेंटाइन लस्टर। जो भी मिनरल में दोस्तों बहुत ही टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, एडामेंटाइन लस्टर, एडामेंटाइन लस्टर कहां पे देखने को मिलता है दोस्तों? डायमंड पे देखने को मिलता है। डायमंड पे आपको एडामेंटाइन लस्टर देखने को मिलेगा दोस्तों। यही है एग्जांपल आपको सभी बता दिया। Metallic lustre gold, iron, pyrite दिखाएंगे। नॉन मेटालिक लस्टर के अंदर विट्रियस आता है, पर्ली आता है, ग्रीसी आता है, ओके, सिल्की आता है, रेजिनियस लस्टर आता है, डल लस्टर आता है दोस्तों, सिलेरी लस्टर, एडामेंटाइन, ये सभी दोस्तों नॉन मेटालिक कैटेगरी में आते हैं। तो इनका एग्जाम्पल भी बता दिया दोस्तों। विट्रियस का क्वार्ट्ज, पर्ल, पर्ल लस्टर का माइका, ओके, सिल्की लस्टर का एस्बेस्टर, रेजिनियस लस्टर का दोस्तों स्पालेराइट, ग्रेसी लस्टर का आपका टाल्क, नेफेलिन, डल लस्टर का आपको क्या मिलेगा दोस्तों? काओलिनाइट, सिलेरी लस्टर हाइपोस्टीन में होता है दोस्तों, adamantine lustre generally diamond, zircon, ये सब मिनरल पे दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। ओके, तो ये देखिए दोस्तों कुछ एग्जाम्पल है। मेटालिक लस्टर कितना चकचक आपको यहाँ पे कितना ग्लेजिंग कर, करेगा दोस्तों, आप देख सकते हैं ये मेटालिक लस्टर है। ओके, और दोस्तों कुछ नॉन मेटालिक लस्टर भी आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा मैं। ये भी देखिए दोस्तों मेटालिक लस्टर, ओके, ये भी देख सकते हैं आप कुछ मेटालिक लस्टर यहाँ पे, यहाँ, यहाँ पे देखिए दोस्तों कुछ नॉन मेटालिक लस्टर, ये सभी दोस्तों मेटालिक है, ये देखिए दोस्तों मेटालिक, ओके, लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों कुछ नॉन मेटालिक जो विट्रियस लस्टर है। ओके, ये देखिए दोस्तों आपका सिल्की लस्टर यहाँ पे आप देख सकते हैं। ओके, सिल्की लस्टर यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों एक मेटालिक लस्टर, ये देखिए दोस्तों हेमाटाइट का भी यहाँ पे मेटालिक लस्टर भी है और कुछ दोस्तों विट्रियस लस्टर भी आपको देखने को मिलेगा। कुछ मेटालिक लस्टर और कुछ नॉन मेटालिक लस्टर यहाँ पे मिक्स है इस इमेज में। ओके, यही है दोस्तों, ये मेटालिक लस्टर आप देख सकते हैं प्योरली। तो बस यही है दोस्तों हमारा लस्टर के बारे में, जहां पे आपको different different metallic lustre and non metallic lustre यहाँ पे देखने को दोस्तों मिलेंगे। तो इसके बाद दोस्तों हम डिस्कशन करेंगे एक इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है दोस्तों उसके बारे में, वो है हमारा क्या है, दो प्रॉपर्टी। एक होता है प्रॉपर्टी क्या है, लुमिनोसेंस। ओके, क्या है दोस्तों, लुमिनोसेंस। जनरली दोस्तों लुमिनोसेंस के अंदर दो प्रॉपर्टी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। एक होता है हमारा फ्लोरोसेंस, दूसरा जो प्रॉपर्टी होता है हमारा फॉस्फोरोसेंस। दोस्तों दोनों के बारे में यहाँ पे एग्जांपल मैं बताऊंगा दोस्तों। क्या होता है कि मतलब कि फ्लोरोसेंस के बारे में आप समझ लीजिए, कभी भी अगर एक मिनरल के ऊपर अगर आप लाइट इन्फ्लुएंस करेगा, करोगे तो क्या होगा दोस्तों, मिनरल का जो कलर होगा दोस्तों चेंज हो जाएगा। ओके, कभी भी अगर एक मिनरल के ऊपर अगर डिफरेंट एनर्जी सोर्स आप अप्लाई करोगे दोस्तों, इस मिनरल का जो इंटरनल एनर्जी में दोस्तों कलर का चेंज हो जाएगा। तो इस प्रॉपर्टी को हम फ्लोरोसेंस दोस्तों बोलते हैं। So mineral when expose in a sunlight और ultraviolet light produce a colour which is quite different from its own. देखिए दोस्तों, मैं डेफिनेशन लिखना चाहूंगा। Some mineral, some mineral when expose, when expose in the sunlight, in the sunlight और यूवी रे भी बोल सकते हैं, in the sunlight the original colour of the mineral will be change. Okay, uh, some mineral when expose in a sunlight the original, original color of a mineral will be changed, will be changed. दोस्तों ये जो प्रॉपर्टी, जो ओरिजिनल मिनरल का कलर चेंज हो जाएगा, ये जो प्रॉपर्टी है दोस्तों इसको हम बोलते हैं फ्लोरोसेंस। जनरली एग्जांपल कहां पे ये दे-, देखने को मिलता है दोस्तों, फ्लोराइड पे। ओके, फ्लोराइड दोस्तों ब्लू कलर का जो फ्लोराइड होता है, जनरली ब्लू कलर का दोस्तों जो फ्लोराइड होता है, इसके ऊपर अगर सनलाइट आप अप्लाई करोगे तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा दोस्तों, मतलब कि ये दोस्तों उसका कलर दोस्तों चेंज हो जाएगा। ओके, मतलब कि ये ब्लू कलर का जो fluoride, blue green, blue green colour का जो फ्लोराइड होता है, ओके, तो ये इसका कलर क्या हो जाएगा दोस्तों, ब्राउन और पर्पल वेराइटी का मतलब कि फ्लोराइड आपको देखने को मिलेगा। पर्पल, पर्पल कलर का आपको फ्लोराइड देखने को मिलेगा। ब्लू ग्रीन वेराइटी का जो फ्लोराइड है दोस्तों, in, in the influence of sunlight और यूवी रे, ये दोस्तों पर्पल कलर का फ्लोराइड बन जाएगा। ये जो प्रॉपर्टी होता है कि ओरिजिनल कलर दोस्तों चेंज हो जा रहा है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फ्लोरोसेंस बोलते हैं। और एक दूसरा प्रॉपर्टी है दोस्तों, और दूसरा प्रॉपर्टी को हम फॉस्फोरोसेंस बोलते हैं। फॉस्फोरोसेंस क्या होता है दोस्तों, आप डायमंड के सामने, आप ये बेस्ट एग्जाम्पल है दोस्तों, ये एक मिनरल होगा, यहाँ पे दोस्तों बहुत ही टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है ज्यादा से ज्यादा। तो जब आप लाइट इन्फ्लुएंस करोगे दोस्तों, लाइट इसके अंदर जाएगा, लेकिन लाइट उसके बाद दोस्तों थोड़ी देर बाद बंद भी कर दोगे तो दोस्तों ये मिनरल दोस्तों ग्लेज करेगा। ओके, ये जो प्रॉपर्टी आप देखोगे ये डायमंड पे जनरली होता है। ओके, डायमंड को क्या करोगे दोस्तों, लाइट के इन्फ्लुएंस में ले जाओगे और उसको लाइट कट कर दोगे, फिर भी ये दोस्तों ग्लेजिंग करेगा। ये जो प्रॉपर्टी होता है दोस्तों, इसको हम क्या बोलते हैं कि phosphorescence. Some mineral glow and emit light. Some mineral क्या होता है दोस्तों, glow and emit light, emit light when they are placed in the UV light.
UV light. But when we cut the UV light, after that also the mineral will glow. Okay, the glow induce, the glow induce the mineral ray, the, uh, the glow induced in the mineral may continue for a, may continue for a few second or after minute after the remove the light. Okay दोस्तों, यहाँ पे मैं डेफिनेशन के बारे में बताना चाहूंगा। दोस्तों एक डायमंड है दोस्तों, इस डायमंड को क्या करोगे आप, लाइट इन्फ्लुएंस करोगे। ओके, लाइट इंसिडेंट करोगे। लाइट इंसिडेंट करने के बाद दोस्तों लाइट को बंद कर दोगे, फिर भी दोस्तों डायमंड क्या करेगा, ग्लेजिंग करता है। ओके, ये जो ग्लेजिंग करता है दोस्तों, क्यों ग्लेजिंग करता है, क्योंकि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण। डायमंड तो आ जाता है, डायम-, मतलब लाइट तो आ जाता है डायमंड के अंदर, लेकिन आ, आ, अंदर दोस्तों ये टोटली रिफ्लेक्शन करता है दोस्तों, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन करता है। तो इसके कारण दोस्तों यहाँ पे फॉस्फोरेसेंस प्रॉपर्टी दिखाता है। ओके, जब आप लाइट को बंद भी कर दोगे फिर भी ये दोस्तों मिनरल जो है दोस्तों ग्लेजिंग करता रहता है। ओके, ये जो मिनरल है दोस्तों ग्लेजिंग करता रहता है। तो यही है दोस्तों हमारा लुमिनोसेंस, अ, प्रॉपर्टी, जहां पे आपको दो देखने को मिलेगा, क्या है, एक फ्लोरोसेंस, दूसरा है हमारा फॉस्फोरोसेंस। ओके, तो यही था दोस्तों। अ, उसके बाद हम यहाँ पे Cleavage एंड फ्रैक्चर के बारे में दोस्तों डिस्कशन करेंगे कि Cleavage क्या है और फ्रैक्चर क्या है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, लस्टर के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। तो दोस्तों Cleavage, Cleavage का डेफिनेशन मैं देना चाहूंगा। Cleavage में भी defined as the tendency of a mineral to break. दोस्तों tendency of a mineral, tendency of a mineral to break in a smooth surface, break in a smooth surface. Okay, यही है दोस्तों हमारा Cleavage. तो ये कैसे ब्रेकिंग करता है दोस्तों, अगर वीक प्लेन, वीक बॉन्डिंग हो गया दोस्तों, ओके, वीक, uh, प्लेन हो गया, तो दोस्तों वहां पे आपको Cleavage प्लेन देखने को मिलेगा। दोस्तों स्मूथ सरफेस से ये तोड़ना चाहिए। ओके, ये नॉर्मली पूरा मतलब कि एक ही स्मूथ सरफेस पे ये टूटना चाहिए, लेकिन अगर ये कर्व होके टूट रहा है, अगर अनइवनली वो ब्रेक हो रहा है, तो इसको हम दोस्तों फ्रैक्चर बोलते हैं। कुछ मिनरल होते हैं स्मूथ सरफेस में स्प्लिट हो जाते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, Cleavage. लेकिन कुछ मिनरल दोस्तों स्मूथ सरफेस में ब्रेकिंग नहीं होता है, उनके वीक प्लेन इतना नहीं होते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों क्या होगा कि कर्व प्लेन में आपको ब्रेकिंग देखने को मिलेगा। जहाँ पे भी कर्व प्लेन में आपको ब्रेकिंग देखने को मिल रहा है उसको हम दोस्तों फ्रैक्चर बोलते हैं। ओके, तो यही है दोस्तों हमारा फ्रैक्चर। तो चलिए दोस्तों कुछ Cleavage के एग्जाम्पल देख लेते हैं। कुछ कुछ मिनरल होते हैं, जनरली वन सेट Cleavage दिखाएँगे दोस्तों। वन सेट Cleavage आपको देखने को मिलेगा। वन सेट Cleavage कहाँ पे देखने को मिलता है दोस्तों? माइका में। टू सेट Cleavage देखने को मिलेगा दोस्तों कुछ मिनरल पे। Okay, feldspar perfect 90 degree Cleavage दोस्तों, फेल्डस्पार मतलब कि फेल्डस्पार। ओके, वन सेट मतलब बासल Cleavage यहाँ पे देखने को मिलता है माइका में। टू सेट दोस्तों इस डायरेक्शन में एक सेट, इस डायरेक्शन पे भी एक सेट, परफेक्ट 90 डिग्री में आपको थ्री सेट Cleavage भी देखने को मिलता है कुछ कुछ मिनरल में दोस्तों। बेस्ट एग्जांपल है हमारा काल्साइट। और four set cleavage, four set cleavage दोस्तों आपको गालेना फ्लोराइड में देखने को मिलेगा, गालेना पे देखने को मिलेगा, क्यूबिकल है दोस्तों गालेना। उसके बाद आपको मतलब कि उससे ज्यादा भी स्पालराइट पे फोर सेट से ज्यादा भी सिक्स सेट भी Cleavage आपको दोस्तों देखने को मिल, मिलेगा दोस्तों सिक्स डायरेक्शन में। जैसे कि डोडेका हेड्रॉन होता है कहाँ पे दोस्तों? स्पालराइट पे, six set, six set cleavage दोस्तों कहाँ पे? डोडेका हेड्रॉन, डोडेका हेड्रॉन पे दोस्तों स्पालराइट एग्जाम्पल। ओके, स्पालराइट पे कुछ Cleavage का नाम दोस्तों मैं क्यों मतलब बोल दे, दे रहा हूं कि गालेना पे क्यूबिक Cleavage होता है दोस्तों, क्यूबिक Cleavage याद रखिएगा। Octahedron cleavage, octa, octahedron cleavage दोस्तों कहां पे देखने को मिलेगा? डायमंड पे। प्रिज्मेटिक Cleavage, प्रिज्मेटिक Cleavage आपको पायरोक्सिन एंड एम्फीबोल पे देखने को मिलेगा दोस्तों, पायरोक्सिन एंड एम्फीबोल पे। और बासल Cleavage आपको ऑलरेडी बोल चुका हूं दोस्तों माइका में, बासल Cleavage भी इसको बोलते हैं क्योंकि बासल सेक्शन में आपको ये Cleavage जनरल दे, दे, देखना पड़ता है दोस्तों। फेल्डस्पार जो ग्रुप होते हैं पिनाकोइडल Cleavage उसको भी बोलते हैं, पिनाकोइड क्योंकि टू सेट होते हैं दोस्तों, पिनाकोइडल Cleavage. ओके, यही था दोस्तों Cleavage। अब हम डिस्कशन करेंगे कि दोस्तों फ्रैक्चर के बारे में। ओके, अब हम डिस्कशन करेंगे दोस्तों फ्रैक्चर के बारे में। जनरली फ्रैक्चर आपको कितने वेराइटी का आपको देखने को मिलते, मिलेंगे दोस्तों। तो बहुत ही मोस्ट जो कॉमन फ्रैक्चर होते हैं दोस्तों, वो क्या-क्या फ्रैक्चर होते हैं? पहला तो Conchoidal फ्रैक्चर हो जाता है दोस्तों। क्या है? Conchoidal फ्रैक्चर, Conchoidal फ्रैक्चर होता है दोस्तों। ये कॉमनली जैसे कि क्वार्ट्ज में दे-, देखने को मिलता है। उसके बाद दोस्तों सब Conchoidal फ्रैक्चर होते हैं, इवन फ्रैक्चर भी होते हैं दोस्तों, मैं पिक्चर भी दिखाऊंगा दोस्तों कॉन्कोइडल फ्रैक्चर का। इवन फ्रैक्चर होते हैं। ओके, देन हाकी फ्रैक्चर होते हैं दोस्तों, H A C K L Y, hackly fracture. कुछ होते हैं स्प्लिंटरी फ्रैक्चर दोस्तों, स्प्लिंटरी फ्रैक्चर कुछ होते हैं। बस यही है हमारा फ्रैक्चर के बारे में। जो ये जो कॉन्कोइडल फ्रैक्चर होते हैं दोस्तों, ये कर्व होते हैं दोस्तों। ओके, तो it is the curve fracture surface showing a concentric line दोस्तों। ऐसे ऐसे अगर मतलब कि ये तो स्मूथ प्लेन नहीं होते हैं, ये कर्व प्लानर होते हैं दोस्तों। ऐसे ऐसे अगर पैरेलली फ्रैक्चर आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तों इसको हम कॉन्कोइडल फ्रैक्चर बोलते हैं। जनरली क्वार्ट्ज पे देखने को मिलेगा दोस्तों, क्वार्ट्ज पे, ऑब्सिडियन पे दोस्तों ऐसा फ्रैक्चर देखने को मिलेगा। सब कॉन्कोइडल फ्रैक्चर का मतलब दोस्तों यहाँ पे ऐसे कर्व नहीं होते हैं, ये ऐसे ऐसे थोड़ा दोस्तों सब पैरेलल फ्रैक्चर होते हैं दोस्तों, ऐसे ऐसे सब पैरेलली फ्रैक्चर यहाँ पे देखने को मिलेगा। ओके, यहाँ पे इतना कर्व सरफेस देखने को नहीं मिलेगा इसके जैसा, मतलब कि पूरा सिंपली कर्व एक कॉमन सेंटर को। ओके दोस्तों, कॉन्कोइडल फ्रैक्चर में सब कॉन्कोइडल में इतना कर्व नहीं होता है दोस्तों। कुछ इवेन फ्रैक्चर होते हैं। ओके, इवेन फ्रैक्चर क्या होता है कि fracture surface almost flat, okay, एक फ्लैट जैसा सरफेस देखने को मिलता है दोस्तों, ये भी इरेगुलर प्लेन पे। ओके, अनइवन दोस्तों आपको इतना रेगुलर पैटर्न में देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों, रेगुलर पैटर्न में अनइवन फ्रैक्चर देखने को नहीं। ये दोस्तों इवन फ्रैक्चर क्या होता है कि रेगुलर पैटर्न में फ्रैक्चर देखने को मिलेगा, अनइवन फ्रैक्चर दोस्तों इरेगुलर पैटर्न में देखने को मिलेगा दोस्तों। पायरोलुसाइट एक एग्जांपल होता है अनइवन फ्रैक्चर का। उसके बाद दोस्तों हाकी फ्रैक्चर, दोस्तों हाकी फ्रैक्चर क्या होता है, रॉब सरफेस होता है। ये दोस्तों यहाँ पे एक रॉब सरफेस होता है, ओके, रॉब सरफेस होता है। तो यही है हमारा हाकी फ्रैक्चर जो कि कॉपर पे होता है। Okay, hacky fracture is a fracture surface which is rough and sharp jog point. ये देख सकते हैं ये दोस्तों sharp, okay, jog point, this is known as hacky fracture, copper में आपको देखने को मिलता है। अगर ऐसा सेम अगर हाकी फ्रैक्चर अगर फिब्रस मिनरल पे हो रहा है दोस्तों, इसको हम स्प्लिंटरी फ्रैक्चर बोलते हैं। फिब्रस मिनरल और भी शार्प हो जाता है दोस्तों ऐसे। ओके, ये दोस्तों फिब्रस मिनरल पे आपको और भी शार्प देखने को मिलेगा, इसको हम क्या बोलते हैं, स्प्लिंटरी फ्रैक्चर। कॉन्कोइडल दोस्तों पैरेलल कर्व देखने को मिलेगा। ओके, अनइवन में दोस्तों पैरेलल थोड़ा भी देखने को नहीं मिलेगा, ओके, मतलब कि फ्लैटन देखने को मिलेगा इवन में, और अनइवन में उतना भी नहीं, पूरा इरेगुलर आपको देखने को मिलेगा। डायरेक्शन भी उनका दोस्तों क्या होता है अलग अलग सा देखने को मिलेगा। यही है दोस्तों फ्रैक्चर। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इवन फ्रैक्चर का कुछ एग्जाम्पल लाइमस्टोन है दोस्तों, और यहाँ पे अनइवन फ्रैक्चर बेरिल है, uneven fracture chromite, conchoidal fracture obsidian, quartz, conchoidal fracture agate, agate भी दोस्तों क्वार्ट्ज का वैरायटी है। हाकी फ्रैक्चर आप देख सकते हैं कॉपर में है दोस्तों। ओके, स्प्लिंटरी फ्रैक्चर एक दोस्तों आपको यहाँ पे फिब्रस मिनरल का एग्जांपल देना चाहूंगा स्प्लिंटरी फ्रैक्चर का दोस्तों, सर्पेंटिन, और भी दोस्तों फिब्रस मिनरल होता है एस्बेस्टस टाइप में आपको स्प्लिंटरी फ्रैक्चर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। ये देखिए सब कॉन्कोइडल फ्रैक्चर। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो Cleavage होता है दोस्तों वीक प्लेन से दोस्तों स्मूथली ये ब्रेकिंग करेगा दोस्तों, Cleavage स्मूथली, जो ऑक्टाहेड्रल मतलब कि क्यूबिकल Cleavage आपको देखने को मिलता है दोस्तों, स्मूथली ये टूटेगा। लेकिन कुछ मिनरल होते हैं दोस्तों, ये देखिए स्मूथली रोम्बोहेड्रल Cleavage स्मूथली, लेकिन आपको दोस्तों ये देखिए बासल Cleavage माइका में, ओके आप देख सकते हैं। लेकिन फ्रैक्चर में दोस्तों कैसे होगा, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए हमारा फ्रैक्चर में, okay conchoidal to sub conchoidal, यहाँ पे देखिए दोस्तों फ्रैक्चर में आपको मतलब कि कैसे देखने को, ये देखिए दोस्तों यहाँ पे ब्रेकिंग हुआ है। ओके, ये दोस्तों आपका फ्रैक्चर है। ओके, सभी मिनरल का डिफरेंट डिफरेंट मिनरल का different different conchoidal fracture quartz में आप देख सकते हैं दोस्तों, पूरा पैरेलली यहाँ पे देखिए दोस्तों ऐसे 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 तो पैरेलल ब्रेकिंग ब्रेकिंग लाइंस हैं, लेकिन कर्व है दोस्तों, ये कर्व ये कर्व दोस्तों, ये हमारा हो गया फ्रैक्चर।